Hello friend, popular TV serial Yeh Rishta Kya कहलाता है कि आगे आने वाले एपिसोड में अब आप देखेंगे कि अभीरा ने जीता केस और जीता दादी सा का दिल भी, तो वहीं अभीरा की जगह गलती से दादी सा हुई गुंडों का शिकार। जी हाँ दोस्तों, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां अभीरा एयरलाइंस वाला केस जीत जाती है और उसे बड़ा ऑफर मिल जाता है, तो वहीं दादी सा अभीरा की सक्सेस से काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस हो जाएंगी और उसकी कामयाबी को सेलिब्रेट करने के लिए उसे मनोज का केबिन भी दे देंगी और एक शानदार पार्टी रखते हुए नजर आने वाली है, जहां अभीरा और पूरा परिवार पार्टी एंजॉय कर रहा होगा। लेकिन फंक्शन के दौरान कुछ गुंडे वहां आ जाएंगे अभीरा की जान लेने के लिए, तो वहीं वो गुंडे अभीरा की जगह गलती से दादी साहब पर जानलेवा हमला कर देंगे, जहां दादी साहब की हालत बिगड़ जाएगी और उन्हें तुरंत ही हॉस्पिटल में एडमिट करवा दिया जाएगा। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां पूरा पोद्दार परिवार दादी सा को लेकर काफ़ी ज़्यादा दुखी और परेशान होने वाला है, तो वही दादी सा कहते हुए नजर आने वाले है कि हमें किसी से भी बात नहीं करनी है, बस उस लड़की को हमारे पास भेज दो, हम उसे कुछ बताना चाहते हैं और वो बात हम उसके अलावा और किसी को नहीं बता सकते हैं। जहां दादी सा की बातें सुन के हर कोई शॉक्ड हो जाएगा और अपने मन में सोचेगा कि दादी सा जो अभीरा से इतनी ज़्यादा नफरत किया करती थी, आज अचानक से कैसे वो सिर्फ और सिर्फ अभीरा से ही मिलना चाहती है और उसे ऐसी कौन सी बड़ी बात है जो सिर्फ और सिर्फ वो उसके ही बताना, उसे ही बताना चाहती है और वो भी अकेले में। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां अभीरा खुद काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाती है और ये सोच सोच कर कि पता नहीं दादी सा को ऐसी कौन सी बात करनी है मुझसे, तो वहीं डरी सहमी सी अभीरा दादी सा के पास जाती है और रोते हुए उनसे माफ़ी मांगते हुए ये कहते हुए नजर आने वाली है कि मुझे माफ़ कीजिएगा दादी सा, आज आपकी जो हालत हुई है वो मेरी वजह से ही हुई है, काश मैंने वो केस ना ही लड़ा होता और ना ही जीता होता तो आज आप सही सलामत होती। जहां दादी सा कहते हुए नजर आने वाली है कि इन सब में तुम्हारी कोई गलती नहीं है लड़की, तुम खुद को दोषी मत ठहराओ, ये सब तो उन लोगों की वजह से हुआ है जो डॉक्टर अभीर के खिलाफ है। तो वहीं अभीरा शॉक्ड हो जाएगी और पूछेगी कि डॉक्टर अभीर कौन है, तो वहीं दादी सा बताते हुए नजर आने वाली है कि डॉक्टर अभीर बिरला हमारे लिए बहुत ही स्पेशल शख्सियत है, उन्होंने हमारे हमारी काफ़ी ज़्यादा मदद की है और अब वक्त आ गया है हम उनके एहसानों को चुकाएं, इसलिए तुम हमसे वादा करो लड़की कि तुम डॉक्टर अभीर बिरला का केस लड़ोगी और उसे जीतोगी भी। तो वहीं अभीरा दादी सा की विश को पूरा करने के लिए वादा कर देगी कि वो ये केस लड़ेगी और जीतेगी भी। तो वहीं दोस्तों शो में होगी अब अभीर की एंट्री, जो कि लाएगा एक से एक बड़ी कहानी में ज़बरदस्त Twist. तो दोस्तों और अपडेट जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।